प्रिय मित्रों, मैंने पिछले एपिसोड में बिल्डिंग वन अनदर या एक दूसरे को मजबूत करना, एक दूसरे को उत्साहित करना, उसके बारे में बात किया था, जो कि पार्ट वन था। आज मैं आपके सामने पार्ट टू उसी टॉपिक का बिल्डिंग वन अनदर ये कैसे हम एक दूसरे के लिए उन्नति का कारण बन सकते हैं, उसका पार्ट टू मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे हम एक दूसरे को सिखा सकते हैं, एक दूसरे को उत्साहित कर सकते हैं, एक दूसरे को क्षमा कर सकते हैं, एक दूसरे के साथ सत्य बोल सकते हैं, सच बोल सकते हैं। हम आगे देखेंगे आज कि कैसे हम एक दूसरे को प्रभु के लिए बनाएं, प्रभु में उन्नति का कारण बने, वो है एक दूसरे की सेवा करें, सेवा करें। गलतियों उसका पांचवा अध्याय तेरह पद, गलतियों उसका पांचवा अध्याय तेरह पद में लिखा हुआ है, हे भाइयों, यहाँ भाइयों का मतलब बहनों से भी है, हे भाइयों तुम स्वतंत्र होने के लिए बुलाए गए हो, परंतु ऐसा न हो कि यह स्वतंत्रता शारीरिक कामों के लिए अवसर बने, वरन प्रेम से एक दूसरे के क्या बनो, दास बनो, सेवक बनो, सेवा करें। जी हाँ, सेवकाई की भावना। जब भी हमें कहीं किसी की सेवा करना करने का मौका मिलता है, चाहे वो आ, किसी को पैसा देने के लिए हो या कोई बीमार है तो विजिट करने के लिए, कोई सामान लाना कहीं बाजार से, या किसी को काउंसलिंग की ज़रूरत है, अरे साहब ये मौका है, ये मौका है कि हम एक दूसरे के लिए एक सेवा का कारण बने। इस प्रकार से क्या होगा मालूम, हम दूसरों के लिए उन्नति का कारण बन जाए। कभी-कभी मैं फ़ोन कर देता हूँ हमारे कुछ दोस्तों को और उन्होंने फिर बाद में बोलते, अरे भाई आपने फ़ोन किया बड़ा अच्छा लगा, आप ऐसे ही फ़ोन करते रहिए। कभी हम विजिट करते हैं, अरे आप आए बड़ा अच्छा हुआ। ये सेवकाई है। इससे क्या होता है, हम एक दूसरे को बनाते हैं, एक दूसरे को उत्साहित करते हैं, एक दूसरे के लिए उन्नति का कारण बनते हैं। जी हाँ, तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि जो भी सेवा हम कर सकते हैं, है ना, चाहे वो छोटी हो या बड़ी हो, या किसी को अस्पताल ले जाना है, या किसी को अपने कार में या स्कूटर में कहीं शॉपिंग ले जाना है, या कहीं भी कुछ भी हो, जो भी मौका मिलता है, हम कभी भी इस मौके को हाथ से न जाने दें, क्योंकि परमेश्वर ने हमको सेवकाई के लिए बुलाया है, चाहे वो कितना ही छोटा हो या कितना ही बड़ा हो, हम एक दूसरे के लिए ज़रूर चिंता करें, कंसिडर करें। इब्रानियों की पत्री और उसका दसवां अध्याय, इब्रानियों की पत्री उसका दसवां अध्याय और चौबीस पद क्या लिखा हुआ है? और प्रेम और भले कामों में उकसाने के लिए एक दूसरे की चिंता किया करो, है ना? एक दूसरे की चिंता किया। चलो कभी फोन कर दिया, और भैया जी, दीदी जी, भाभी, पिताजी, डैडी, पापा, भाई साहब, है ना, फोन कर दिया। आजकल मोबाइल तो सब जगह अवेलेबल है, सब्जी वाला भी मोबाइल रखता है, आप तो जानते हैं। तो हम जो मसीह हैं अपने फ़ोन को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चलो एक विजिट पे कर दिया। एक दूसरे के लिए चिंता का कारण हम बन जाते हैं, एक दूसरे के लिए हम आ, सेवकाई का कारण बन जाते हैं। आगे बढ़ें, फिर हम क्या करें? एक दूसरे को अप, आ, हम अपने आप को समर्पित करें। समर्पण करना, सबमिट, समर्पण करना। इफिसियों पांचवा अध्याय, इफिसियों की पत्री उसका पांचवा अध्याय और उसका इक्कीसवां पद क्या लिखा हुआ है? मसीह के भय से एक दूसरे के क्या रहो? अधीन रहो। एक दूसरे के अधीन रहो। मैं आपके लिए पढ़ूंगा यहाँ पर बीस पद भी, बीस और इक्कीस। और सदा सब बातों के लिए हमारे प्रभु यीशु मसीह के नाम से परमेश्वर पिता का धन्यवाद करो और मसीह के भय से एक दूसरे के अधीन रहो। समर्पण, है ना, जितना हो सके। यहाँ पति पत्नी के बारे में भी हम पढ़ते हैं कि कैसे पति को अपने पत्नियों के अधीन होना है और पत्नियों को भी अब कैसे अपने पति के अधीन होना है, है ना। और वो भी कैसे? परमेश्वर के भय के साथ। इसलिए नहीं कि चल भैया तेरे अधीन हो गया, जल्दी कर फटाफट, क्या क्या बोलना है तेरे को। नहीं नहीं नहीं। जब मेरे दोस्तों हमारे जीवन में परमेश्वर का भय होगा ना, तो हम अधीन होना सीख जाएंगे। यदि यदि मैं एक बात यहाँ पर आपके सामने रखना मांगता हूँ, यदि वो गलत चीज़ है और वो कहता है या कहती है कि भाई ये तुम मेरे साथ मेरे में सम्मिलित हो जाओ, और वो गलत है, आप जानते हैं कि गलत काम है, गलत विचार है, तो एकदम आप उस समय बोलिए नहीं गलत है ये। सच तो बोलना है आपको, सच बोलना है, लेकिन अधीन होने का मतलब नहीं बुरे काम में भी समर्पण कर लिया अपने आप को, नहीं।
अपने पास्टर के अधीन रहें, हम्म? अपने बड़े एल्डर्स के अधीन रहें, अपने गवर्नमेंट के अधीन रहें। इस तरह से हम एक दूसरे के लिए क्या बन सकते हैं? एक दूसरे के लिए आशीष का कारण बन सकते हैं। दोस्तों, जब हम अधीनता की बात करते हैं ना, तो वहाँ पर दीनता की बात आती है। अगर दीनता नहीं है, नम्रता नहीं है, तो अधीन होने का सवाल ही नहीं आएगा। घमंड जो है वो फूल जाता है। आप जानते हैं, हम जानते हैं, आ, मेरे जीवन में कभी-कभी घमंड आ जाता है, हुँ? तो फूल जाता है, और जब घमंडी मन हो जाता है तो फिर साहब अधीन होने का सवाल ही नहीं है। भाई तू अपने आप को क्या समझता है ना, ये बातें इस प्रकार की बातें हम बोलना शुरू करते हैं। तो हम एक दूसरे के प्रति नम्रता सहित, दीनता सहित अधीन हो, जो परमेश्वर के वचन के अनुसार है। इस बात का आप ध्यान रखिए। उसके बाद हम देखें कि किस प्रकार से हम और एक दूसरे के साथ बढ़ सकते हैं, एक दूसरे के साथ, एक दूसरे को हम उत्साहित कर सकते हैं। एक दूसरे को सिखाते रहिए। एक और तरीका है, एक दूसरे को सिखाते रहिए। मैं आपके लिए पढ़ूँगा कुलुस्सियों की पत्री तीसरा अध्याय सोलह पद। कुलुस्सियों की पत्री उसका तीसरा अध्याय सोलह पद, क्या लिखा हुआ है? मसीह के वचन को अपने हृदय में अधिकाई से बसने दो और सिद्ध ज्ञान सहित एक दूसरे को सिखाओ। यहाँ पर वही बात आ गई, एक दूसरे को सिखाओ, चिताओ और अपने अपने मन में अनुग्रह के साथ परमेश्वर के लिए भजन और स्तुतिगान और आत्मिक गीत गाया करो। तो लिखा हुआ है, मसीह के वचन को अपने हृदय में अधिकाई से बसने के बाद सिद्ध ज्ञान से एक दूसरे को सिखाओ, चिताओ, एक दूसरे के लिए। अगर कहीं दूसरा व्यक्ति जो है वो गलत शिक्षा में जा रहा है, तो आपका और मेरा कर्तव्य ये है कि भाई बहन, ये फॉल्स टीचिंग है, ये गलत शिक्षा है, बाइबल की शिक्षा ये है। लिखा हुआ ना, सिद्ध ज्ञान सहित। सिद्ध ज्ञान का मतलब प्योर, सटीक परमेश्वर का वचन आपको जानना जरूरी है। और जानना जरूरी तभी होगा जब आप मतलब परमेश्वर का वचन अपने हृदय में अधिकाई से बसने दें, है ना? तभी आप परमेश्वर के वचन को सिद्ध ज्ञान के द्वारा दूसरे को सिखा सकते हैं, जब आप ही के पास परफेक्ट, प्योर, सही ज्ञान हो। तो हम एक दूसरे को चिताएँ, बाइबल स्टडी है, एक दूसरे को सिखाएँ, चिताएँ। इस प्रकार से हम एक दूसरे को क्या कर सकते हैं? उत्साहित कर सकते हैं, उसको सही रास्ते में ला सकते हैं। हाँ, ये तो है मसीह जीवन का यही तो आनंद है मेरे दोस्तों। आगे बढ़ें। फिर लिखा हुआ है परमेश्वर के वचन में कैसे हम एक दूसरे के लिए उत्साह का कारण बन सकते हैं, इनकरेज का कारण बन सकते हैं। वो है एक दूसरे के सामने अपने पापों को मान लो। आ, याकूब की पत्री उसका पांचवा अध्याय, याकूब की पत्री उसका पांचवा अध्याय और सोलह पद क्या लिखा हुआ है सुनिए। इसलिए तुम आपस में एक दूसरे के सामने अपने अपने पापों को मान लो और एक दूसरे के लिए क्या करो, प्रार्थना करो, जिससे चंगे हो जाओ, क्योंकि धर्मी जन की प्रार्थना के प्रभाव से बहुत कुछ हो सकता है। ठीक है मेरे दोस्तों, बिल्कुल साफ लिखा हुआ है। दो चीजें हैं यहां पर, आपस में एक दूसरे के सामने क्या करो, अपने पापों को मान लो। अगर आपने किसी के विरोध में कोई बात की है और आप दोनों के बीच में मन मुटाव है और आपको पता है कि ऐसा है, तो जाकर के आप माफी मांगे। मैंने ऐसा किया है मेरे दोस्तों, बड़ा मुश्किल हुआ, मैं नहीं बोल रहा हूं कि आसान था। आ, दूसरे अगर माफी मांगते हैं वो तो ठीक है, लेकिन खुद को जब माफी मांगना है तो साहब थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, हैं? होता है कि नहीं? <laughs> आप भी समझ सकते हैं। मेरे साथ तो बड़ा मुश्किल हुआ, कैसे मैं अपने आप को दीन करूं, नम्र बनूं, घमंड निकालूं, है ना, अपने पापों को कैसे मानूं, मैंने उसके विरोध में किया। अरे साहब ये तो लिखा हुआ है। देखिए, परमेश्वर से पाप मा, पापों की जो मानना है वो तो बहुत आसान है, क्योंकि हम परमेश्वर को सामने साक्षात रूप में नहीं देख सकते हैं, है ना, तो हम माफी मांग लेते। लेकिन अपने भाई या बहन या मम्मी डैडी के सामने उनको, उनसे माफी मांगना वो डिफिकल्ट है। वो सामने दो आंखें बैठी हुई है साहब, सूरत बैठा हुआ है, पता नहीं क्या रिएक्शन होगा, क्या उनका प्रत्युत्तर होगा अगर मैं अपने पापों को मान लूंगा। हो सकता बोले हाँ मुझे पता था कि तूने एक पाप किया है, या कुछ भी बात हो। मेरे दोस्तों, मेरे मित्रों, चाहे कुछ भी हो, हमें परमेश्वर के वचन के अनुसार एक दूसरे के सामने अपने पापों को मान लेना है और माफी मांगना है। मांगिए, तब परमेश्वर आपको आशीष देगा। और एक दूसरे के लिए क्या करना है? प्रार्थना भी करें, प्रार्थना भी करें। इससे क्या होता है साहब, एक दूसरे की संगति बढ़ जाती है, आपस में प्रेम में लिपटे रहते हैं। प्रभु के महिमा के लिए वो वो आदमी, वो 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 बहन या वो मम्मी डैडी या वो कलीग स्ट्रांग होता है, प्रभु में बढ़ता है।
यदि हम मन मुटाव लेकर के ऐसे घूमते रहें और प्रार्थना नहीं करें एक दूसरे के लिए तो फायदा क्या साहब? वो ईंट वैसी की वैसी पड़ी रहेगी, क्योंकि वो तो जोड़ नहीं रहे ना सीमेंट से, आत्मिक सीमेंट में कहने का मतलब। सो साहब, एक दूसरे के लिए हम क्या करें? हम एक दूसरे से माफी मांगे और एक दूसरे के लिए क्या करें? प्रार्थना करें। हम आगे देखेंगे किस प्रकार से हम एक दूसरे के लिए आशीष का कारण बन सकते हैं, एक दूसरे को कैसे उन्नति का कारण बन सकते हैं, एक दूसरे को कैसे हम उत्साहित कर सकते हैं, एक दूसरे को कैसे हम बना सकते हैं। एक और है, वो है एक दूसरे की भार को सह लो, है ना। एक दूसरे की जो चिंता है, एक दूसरे का जो बोझ है, उसको अपने ऊपर भी उठा लो। लिखा हुआ है गलतियों उसका छठवां अध्याय दो पद, गलतियों छठवां अध्याय दूसरा पद, तुम एक दूसरे के बोझ को उठाओ और इस प्रकार मसीह की व्यवस्था को पूरी करो, क्योंकि यदि कोई कुछ न होने पर भी अपने आप को कुछ समझता है तो अपने आप को धोखा देता है। सो मेरे दोस्तों, हर व्यक्ति जो है वो जितना हो सके एक दूसरे की जो बोझ है, प्रार्थना का बोझ है, आ, परेशानी का बोझ है, भैया मैं आपके लिए प्रार्थना करूंगा, करूंगी, ज़रूर देखिए हम इसके बारे में क्या और कर सकते हैं, एक दूसरे को काउंसलिंग करें। हाँ, एक दूसरे की सहना है, एक दूसरे के बोझ को अपने ऊपर लेना है। तभी तो आपने देखा होगा कि एक जो गाय या बैल है वो बैलगाड़ी को नहीं ले जा सकते। जब दो बैल दो बैल होते हैं तब वो गाड़ी अच्छी चलती है, है ना। तो उसी प्रकार से हम जो मसीही हैं, हम एक दूसरे के बोझ को सहना सीखें, है ना, तब हम स्वार्थी नहीं होंगे। इफिसियों उसका चौथा अध्याय और दो पद क्या लिखा हुआ है? अर्थात सारी दीनता और नम्रता सहित और धीरज धरकर प्रेम से एक दूसरे की क्या कर लो? सह लो, सह लो। कभी कभी सहना बड़ा मुश्किल हो जाता है मेरे दोस्तों, मैं बता रहा हूं, है ना। और मेल के बंद में आत्मा की एकता रखने का जितना हो सके यत्न करो, क्योंकि एक ही देह है और एक ही आत्मा है, और जो तुम्हारा और जैसे बुलाने वाला हमारा प्रभु एक ही आशा है, एक ही विश्वास है, एक ही प्रभु है, एक ही बपतिस्मा है। सो मेरे दोस्तों, हम जितना हो सके दूसरों के बोझ को अपने ऊपर लें, सह लें, कोई बात नहीं, सहना पड़ेगा। स्टील जब बनता है लोहे से तो उसको बहुत आग सहने की ज़रूरत होती है, तब जाकर के वो स्टील बनता है। उसी प्रकार से परमेश्वर शायद हमें ये सब चीज़ें लाता हमारे जीवन में ताकि हम परिपक्व होते जाएँ। इस प्रकार से हम एक दूसरे की सह सकते हैं। फिर लिखा हुआ है कि हम एक दूसरे के लिए प्रार्थना करें। कुलूसियों उसका पहला अध्याय नौ पद में लिखा हुआ, मैंने आपके लिए पहले पढ़ा था, लेकिन फिर भी हम एक पढ़ लेता हूँ। कुलूसियों एक और उसका नौ पद लिखा हुआ है कि इसीलिए कि जिस दिन से यह सुना है कि हम भी तुम्हारे लिए प्रार्थना करते और विनती करने से नहीं चुकते कि तुम सारे आत्मिक ज्ञान और समझ सहित परमेश्वर की इच्छा पहचान में परिपूर्ण होते जाओ। जी हाँ मेरे दोस्तों, हम एक दूसरे के लिए क्या करें? प्रार्थना करें, है ना? एक दूसरे के साथ परमेश्वर के भय में प्रभु के अनुग्रह के सिंहासन के सामने लाएँ। फिर हम एक दूसरे के लिए क्या करें? प्रेम के बंधन में बंधे रहें। वो प्रेम का बंधन जिसे हम कहते हैं बलिदान वाला प्रेम, अगापे प्रेम जिसे कहते हैं। यूहन्ना तेरह चौंतीस, यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका तेरहवां अध्याय और चौंतीस पद क्या लिखा हुआ है? मैं तुम्हें एक नई आज्ञा देता हूं। क्या है वो नई आज्ञा? कि एक दूसरे से प्रेम रखो, जैसा मैंने तुमसे प्रेम रखा है वैसा ही तुम भी एक दूसरे से क्या करो? प्रेम रखो। और यदि आपस में प्रेम रखोगे तो इसी से सब लोग जानेंगे कि तुम मेरे चेले हो, तुम मेरे चेले हो। कई जगह पर हम इसके बारे में पढ़ते हैं, यूहन्ना पंद्रह बारह और सत्रह, रोमियो तेरह आठ, गलतियों उसका पांचवा अध्याय तेरहवां पद, पहला पतरस उसका पहला अध्याय बाईस पद, पहला यूहन्ना तीन ग्यारह में हम पढ़ते हैं, और रोमियो बारह दस में आपके लिए पढ़ूंगा। रोमियो उसका बारहवां अध्याय और दस पद क्या लिखा हुआ है? भाईचारे के प्रेम से एक दूसरे पर दया रखो, परस्पर आदर करने में एक दूसरे से बढ़ चलो, एक दूसरे से बढ़ चलो आदर करने में। अपना आदर नहीं, परमेश्वर के आदर में हम बढ़ते चले जाएं। जब हम परमे, परमेश्वर के जो आ, बात है उसको हम ध्यान में रखते हुए आ, एक दूसरे का हम आदर करें जितना हम कर सकते हैं। एक दूसरे के साथ प्रेम में बंधे रहें, एक दूसरे के साथ दया में रहें, परमेश्वर को भी वो आदर दें, एक दूसरे को भी वही आदर दें, और इस प्रकार से हम दूसरों को बढ़ा सकते हैं, दूसरों के लिए उन्नति का कारण हो सकते हैं। मेरे दोस्तों, मेरे मित्रों, इस प्रकार से हम ये कलीसिया बना सकते हैं, बिल्डिंग वन अनदर। थोड़ा सा मैं एक वार्निंग आपके लिए देना माँगता हूँ, ये एक थोड़ा सा होशियार रहने की बात है कि हम एक दूसरे को जज ना करें, एक दूसरे को, एक दूसरे का हम न्याय ना करें। पिछली जो बातें बताई वो तो सकारात्मक चीजें थी, पॉजिटिव, लेकिन कुछ नेगेटिव चीजें हैं जो हमें नहीं करना है एक दूसरे के प्रति। पहला, हम एक दूसरे का जजमेंट ना करें। कभी-कभी हो जाता है, मेरे साथ भी होता है, लेकिन हम होशियार रहें कि हम ना करें। रोमियो उसका चौदह अध्याय तेरह पद, रोमियो उसका चौदह अध्याय तेरह पद। सो आगे को हम एक दूसरे पर दोष न लगाएँ, ये नकारात्मक रूप से एक दूसरे पर हम दोष न लगाएँ, पर तुम यही ठान लो कि कोई अपने भाई के सामने ठेस या ठोकर खा ठोकर खाने का कारण ना रखे। मेरे मित्रों, कहीं हम दूसरों के लिए ठोकर का कारण ना बने। सो मेरे दोस्तों, हमें बचना चाहिए, हम एक दूसरे के लिए ठेस का कारण ना बने। ये नकारात्मक चीजें जो हमें अवॉइड करना है, हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर मुझे किसी से बात करनी है तो हम उससे डायरेक्टली बात करें, है ना, लेकिन हम दूसरों के प्रति, दूसरों के सामने झूठी बातें ना बोलें। ये बहुत आजकल बहुत हो रहा है और इससे आपको और मुझको परे रहना है, नहीं तो उससे क्या होगा, जो घर बना हुआ है वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा, है ना, वो ईंट निकल जाएगी और वो घर कमज़ोर हो जाएगा, वो व्यक्ति कमज़ोर बन जाएगा और वो नीचे गिर जाएगा आत्मिक जीवन में। सो मेरे दोस्तों, हम एक दूसरे पर दोष न लगाएँ। दूसरी बात, हम एक दूसरे के बारे में कानाफूसी ना करें। ओके, आ, मैं पढ़ूँगा गलतियों पाँच पंद्रह, गलतियों पांचवा अध्याय और पंद्रहवा पद क्या लिखा हुआ है? यदि तुम एक दूसरे को दांत से काटने और फाड़ खाते हो तो चौकस रहो कि एक दूसरे का सत्यानाश न कर दो। पर मैं कहता हूँ, आत्मा के अनुसार चलो तो तुम शरीर की लालसा किसी भी रीति से पूरी न कर पाओगे। मेरे मित्रों, आज कभी-कभी कानाफूसी बहुत हो जाता है एक दूसरे के प्रति। मैं आपसे विनती करता हूँ, मैं खुद इस बात को सीख रहा हूँ और मैं आपको सिखाना माँगता हूँ कि प्लीज़ प्लीज़ कृपया कर आप कानाफूसी ना करें, गॉसिप ना करें, क्योंकि ये परमेश्वर के वचन के खिलाफ है। एक दूसरे से काट, दांत से काटने में, फाड़ने में लगे, चौकस रहो कि हम एक दूसरे को ना गिराएँ, बल्कि हम एक दूसरे को बनाएँ।
एक दूसरे का काना फूसी गॉसिपिंग करने से क्या फ़ायदा है? नहीं, कोई फ़ायदा नहीं है। उससे हमारा जीवन भी ना खराब लगेगा और दूसरे का जीवन भी सत्यानाश हो जाएगा। नहीं मेरे दोस्तों, हमें एक दूसरे को बढ़ाना है, एक दूसरे को बनाना है, एक दूसरे को बिल्ड करना है, एक दूसरे को इनकरेज करना है, उन्नति का कारण बनना है, न गिराने का। परमेश्वर ने आपको और हमको मेल कराने के लिए बुलाया है, जोड़ने के लिए बुलाया है, बढ़ाने के लिए बुलाया है, नाश करने के लिए नहीं। तो इस बात का आप और मुझे मुझे ध्यान रखना है। और आखिरी बात इसी का पाँच और छब्बीस, पांचवा अध्याय गलतियों, उसका पाँच और छब्बीस में क्या लिखा है कि हम एक दूसरे से डाह न करें, घमंडी होकर एक दूसरे को न छेड़ें और न एक दूसरे से डाह करें। एनवी है ना, जलना, ये गलत चीजें हैं, एक दूसरे के साथ ऐसा ना करें। मैंने आपके सामने सकारात्मक चीजें बहुत सारी रखी जो बाइबल के वचन के अनुसार है, और तीन जो नकारात्मक चीजें आपके सामने रखी कि ना हम दोष लगाएँ, ना हम एक दूसरे के प्रति कानाफूसी करें, और ना हम एक दूसरे के प्रति डाह या जल, जेलसी, एनवी या जलन रखें, क्योंकि इससे क्या होता है, इससे जो बना बनाया घर है वो बिगड़ जाएगा, बना बनाया व्यक्तित्व आत्मिक रूप से वो वो निराश हो जाएगा, वो भी निराश, वो भी करने लगेगा ऐसी चीजें। हमें एक दूसरे के लिए मॉडल बनना है, एक दूसरे के लिए नमूना बनना है। मेरे दोस्तों, मेरे मित्रों, हमने पिछले दो एपिसोड में देखा कि परमेश्वर ने आपको और मुझको बढ़ाने के लिए, बनाने के लिए बुला, बुलाया। याद है आपको वो इलस्ट्रेशन जो मैंने आपको बताया था, एग्जाम्पल जो गेम में, पैरा ओलंपिक गेम में जो, जो दस लोगों का सा, साथ हुआ, जिसमें से दस में से एक दौड़ नहीं पाया, वो बीच में गिर गया, लेकिन नौ उन्होंने अपना रेस छोड़ दिया, वापस बीच में आकर के उस दसवें को उठाया, अपने कंधे पर उठा करके फिनिश लाइन तक गए। सभी विजेता घोषित किए गए। क्यों? क्योंकि उन्होंने गिरते को संभाला। परमेश्वर गिरतों को संभालने के लिए आया है। आपका और मेरा ये कर्तव्य हो जाता है कि हम गिरतों को, गिरने वालों को संभालें, थोड़ा सह लें। हाँ, टाइम लगता है, झुंझलाना, झुंझलाते हैं कभी कभी, मैं भी करता हूँ, मेरे साथ होता है, शायद आपके साथ होता है, नहीं होता, लेकिन हमें परमेश्वर ने एक दूसरे के लिए बुलाया कि हम प्रेम से, मेल जोल के साथ एक दूसरे को प्रभु के लिए बनाएँ। आइए आज और आने वाले समय में ये प्रण करें कि मैं प्रभु के लिए, हम एक दूसरे को हमारे चर्च में, कलीसिया में मैं एक नमूना बनूँगा, नमूना बनूँगी और दूसरों को प्रभु को और बनाऊँगा, ढाढ़स दूँगा और एक दूसरे के साथ मिल करके प्रभु की कलीसिया बनाते जाएँगे। परमेश्वर आपकी और मेरी इसमें अगुवाई करे। आमीन।